ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. इसमें इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें जो कि बिहार से मिल रही है। बिहार में MLC चुनाव पर यह बड़ी खबर है। महागठबंधन ने कैंडिडेट्स की लिस्ट जारी कर दी है। RJD के चार कैंडिडेट, CPI(ML का एक कैंडिडेट, RJD से कैंडिडेट होंगी MLC की rabri devi, वहीं अब्दुल बारी सिद्दीकी MLC चुनाव लड़ेंगे और CPI(ML से शशि यादव को उम्मीदवार बनाया गया है। तो इंडिया गठबंधन ने MLC उम्मीदवारों के लिस्ट का ऐलान कर दिया है, नामों का ऐलान कर दिया है। RJD की तरफ से rabri devi को MLC उम्मीदवार बनाया गया है। RJD के चार कैंडिडेट हैं, CPI(ML का एक कैंडिडेट चुनावी मैदान में उतारा गया है। नीतीश चंद्र मेरे सहयोगी जुड़ गए। नीतीश, और क्या ज्यादा जानकारी इस मामले पर?
देखिए, 6 मई को 11 सीटें विधान परिषद में खाली हो रही हैं और 11 मार्च को नॉमिनेशन की आखिरी तारीख है। तो सबको इंतज़ार इस बात का था कि आखिर महागठबंधन की तरफ से कौन सा चेहरा होगा। तो अब लिस्ट चूंकि आ चुकी है, अब इसमें साफ तौर पर दिख रहा है कि rabri devi एक बार फिर से विधान परिषद जाएंगी और इसके अलावा जो नाम आपने बताए हैं वो सारे नाम अब तय हो चुके हैं। जगदानंद सिंह जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं RJD के, उनका नाम कल बिल्कुल तय हो चुका था, लेकिन सूत्रों का कहना है कि उन्होंने अपने बेटे जो कि RJD के विधायक हैं सुधाकर सिंह, उनके लिए लोकसभा की सीट पक्की कर ली है। तो बेटे को लोकसभा का टिकट दिलाने के एवज में जगदानंद सिंह ने अपनी दावेदारी छोड़ दी है। और चूंकि बक्सर का जो इलाका है वहां से जगदानंद सिंह पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं, तो अब विधान परिषद की दावेदारी उन्होंने छोड़ दी है। लेकिन जो बाकी चेहरे हैं उसमें से दो अल्पसंख्यक चेहरे हैं। अब्दुल बारी सिद्दीकी के अलावा जो फैजल हैं वो शिवहर लोकसभा सीट से पहले RJD के उम्मीदवार रह चुके हैं, उनको हार मिली थी। तो दो अल्पसंख्यक चेहरे हैं और इसके अलावा माले की तरफ से एक शशि यादव को मौका दिया गया है और उर्मिला ठाकुर एक हैं जो कि महिला मोर्चे की अध्यक्ष रह चुकी हैं। तो इस तरह से जो समीकरण है उसको ध्यान में रखा गया है। तो निश्चित रूप से अब जो सामने आने वाला चुनाव है उसको देखते हुए सारे नाम तय किए गए हैं और कांग्रेस का कोई उम्मीदवार नहीं होगा। अखिलेश सिंह अभी राज्यसभा गए थे, उसमें माले का सहयोग लिया था और गठबंधन का उनको साथ मिला था। तो माना जा रहा है कि उसकी भरपाई विधान परिषद में अपनी दावेदारी छोड़कर निभाई है कांग्रेस ने। और अभी चूंकि जो संख्या बल है उसमें एक सीट के लिए यानी विधान परिषद की एक सीट जीतने के लिए 21 विधायकों की आवश्यकता है।
जी।
तो फिलहाल जो 5 सीटें हैं वो महागठबंधन को मिलती नजर आती हैं। हालांकि हाल के दिनों में कई विधायक उनका साथ छोड़ गए हैं, तो ऐसे में मुकाबला दिलचस्प भी हो सकता है।
बिल्कुल, लेकिन इस लिस्ट को देखकर तो समझा जा सकता है कि जो MY समीकरण है उसे पूरी तरीके से साधने की कोशिश की है। हालांकि इन दिनों कुछ दिन पहले तेजस्वी यादव ने कहा था कि MY का मतलब मुस्लिम और यादव सिर्फ नहीं है, हम सारे समाज को एक साथ लेकर चलते हैं। लेकिन MLC के इस लिस्ट को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अपने इस वोट बैंक को पुख्ता करने की और मजबूत करने की कोशिश RJD की तरफ से की गई है, पूरे गठबंधन की तरफ से की गई है। हर्षवर्धन जी।
नहीं, निश्चित तौर पर, और इसमें कुछ भी चौंकाने वाला नहीं दिख रहा है। ये जो सूची है ये राष्ट्रीय जनता दल की राजनीति का यही एक तरीका रहा है। और मैं तो फिर से कह रहा हूं कि वहां आप एमओआई समीकरण भी क्यों कहते हैं? लालू जी के घर में लालू जी, उनकी पत्नी, उनके बेटा, उनकी बेटी, उसी पे तो सारी राजनीति चलती है ना। आप उसको एमओआई कह दे रहे हैं। अब अब्दुल बारी सिद्दीकी या जितने भी जो इस सूची में नाम दिख रहे हैं वो वही नाम है जो लगभग प्रत्याशित है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है, क्या इसके बावजूद एमओआई के इतर लालू प्रसाद यादव पिछड़ी जातियों में या दलितों में कोई भी सेंधमारी कर पाएंगे क्या? क्या जो मोहन यादव लगातार कोशिश कर रहे हैं उत्तर प्रदेश और बिहार में एक बड़े वर्ग को संदेश देने की कि देखिए यहां तो जो किसी के भी घर का बच्चा है वो आगे बढ़ सकता है, आप वहां पहुंच सकते हैं क्या? मुझे लगता है वो बड़ी चुनौती बनी हुई है और इस सूची में कम से कम उसको तोड़ने का कोई मुझे बहुत कहें कि कोई अचूक कोई ऐसा मंत्र हो, कोई रास्ता हो, दिखाई नहीं देता है।
देखिए, 2024 के लिहाज से सारी तैयारी की जा रही है, चाहे राज्यसभा का चुनाव हो, चाहे MLC का चुनाव हो, और तमाम राजनीतिक दल अपने अपने वोट बैंक को साधने की कोशिश कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज महिला दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की करोड़ों महिलाओं को एक सौगात दी। एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में सौ रुपए की बड़ी छूट दी गई है। लोकसभा चुनाव से पहले महिलाओं को मिली ये सौगात कई मायनों में खास है। ऐसा इसीलिए क्योंकि पीएम मोदी लगातार महिला वोट बैंक को साधने की कोशिश करते रहे हैं। महिलाओं के लिए 28 से ज्यादा योजनाएं लॉन्च की जा चुकी हैं। इसके अलावा पीएम मोदी के कार्यक्रमों में महिलाओं की जबरदस्त मौजूदगी ये साफ करती है कि बीजेपी की बंपर जीत में महिला वोटर्स का योगदान सबसे अहम है। ऐसे में इस बार ये वोट बैंक कितना अहम रहेगा ये देखना भी खास है। आज एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में कटौती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
मैं देश की सभी महिलाओं को, बहनों को, बेटियों को इंटरनेशनल वुमेन्स डे की बहुत बहुत बधाई देता हूं। और आज ही मैं अभी, आप तो यहां बैठे हैं, मैं गैस सिलेंडर का सौ रुपया कम करके आया हूं।
तो युवा वर्ग को साधने की कोशिश आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से की गई और महिला वोटर्स जो ऐसा माना जाता है और आंकड़े भी बताते हैं 2014 और 19 के भारतीय जनता पार्टी के साथ इंटैक्ट रहता है, उनकी संख्या लगातार बढ़ती है, उन्हें भी साधने की जो कोशिश है वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से, बीजेपी सरकार की तरफ से की गई है। ये जो एक कोशिश ठीक चुनाव से पहले राहुल जी की गई है, इसका रिफ्लेक्शन क्या हमें चुनावों में नजर आ सकता है?
देखिए, मुझे लगता है कि महिला वोटर्स जो हैं पहले से ही बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी के साथ हैं। हमने विधानसभा चुनावों में भी देखा था कि किस तरह से बढ़ चढ़ के महिलाओं ने चुनावों में पार्टिसिपेट भी किया था और ख़ासतौर से किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो जनसभाएं हैं वहाँ पर महिलाओं महिलाएं किस रूप में और किस संख्या में सामने आती हैं। अभी हमने पश्चिम बंगाल में देखा कि किस तरह से जो महिलाएं बहुत ही ज़्यादा तादाद में उनकी सभा में मौजूद थीं और तब तो ऐसा कुछ नहीं था कि गैस सिलेंडर का कोई उन्होंने पैसे कम कर दिए हों, लेकिन हाँ ये बात आप हमने देखी थी कि जब वो एक लाभार्थी से जब अयोध्या में मिले थे तब उन उस लाभार्थी ने ये कहा था कि गैस सिलेंडर की कीमतें चुभ रही है, तो शायद वो भी प्रधानमंत्री के कहीं ना कहीं मन में रहा होगा कि जो गैस सिलेंडर है उसकी कीमतों को कम किया जाना चाहिए। तो ये महिलाओं को देखते हुए महिला दिवस पे उन्होंने एक तोहफा महिलाओं को दिया है। और देखिए, महिलाएं, जैसे मैंने आपको कहा कि विधानसभा चुनाव में और अब जो रैलियां हो रही हैं, प्रधानमंत्री की जनसभाएं हो रही हैं, वहाँ पे भी जिस तरह से महिलाएं सामने आई हैं, उसका एक इससे ये सामने आता है कि महिलाओं का एक बड़ा वर्ग, देखिए अब आधी आबादी महिलाओं की है, उसमें अगर एक बड़ा वर्ग जो है वो बीजेपी के साथ है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ है, तो ये तो साफ ही है कि बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो अगला आने वाला चुनाव है उसमें किस तरह से महिलाओं का साथ होने मिलेगा।
और देखिए, अपने हर रैली में, अपने हर कैंपेन में इसका जिक्र बीजेपी की तरफ से किया भी जाता है। जितने भी काम दो शासनकाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से किए गए हैं उसका जिक्र भी किया जाता है, उन तमाम कामों का जिक्र किया जाता है और उसका लाभ जो है वो कहीं ना कहीं मिलता हुआ बीजेपी को नजर भी आता है। और देखिए, इसी से जुड़ी हुई एक और खबर आपको आज दे दें। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुधा मूर्ति को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है। सुधा मूर्ति बिजनेस टाइकून और इंफोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति की पत्नी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुधा मूर्ति को बधाई देते हुए कहा कि नारी शक्ति का एक शक्तिशाली प्रमाण है। सुधा मूर्ति इंफोसिस फाउंडेशन के अध्यक्ष होने के साथ साथ एक टीचर और राइटर भी हैं। उन्होंने कई किताबें लिखी हैं। उनकी बेटी अक्षरा मूर्ति हैं जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की पत्नी हैं। सुधा मूर्ति गेट्स फाउंडेशन की सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल पहल की सदस्य भी हैं। उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय में Murthy classical library of India की स्थापना की है। सुधा मूर्ति को पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है और अब उन्हें राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया है। तो देखिए, ऐसे लोगों को पहचान देना या ऐसे लोगों को सम्मानित देना जो ऑलरेडी अपनी एक बड़ी पहचान पूरे देश में नहीं बल्कि विश्व भर में बना चुके हैं, ये एक नई पहल आ, मोदी सरकार में हर्षवर्धन जी नजर आती है और इसका रिफ्लेक्शन वोटर्स के बीच में भी देखने को मिलता है और नैरेटिव बिल्डअप होने में भी देखने को मिलता है।
देखिए, सुधा मूर्ति अपने आप में मैं, मुझे लगता है कि अभी हाल के दिनों का सबसे अच्छा चयन है। दो सीटें थी जो नॉमिनेट नॉमिनेटेड कैटेगरी की थी, दो की दोनों लंबे समय से खाली थी। क्यों इतने समय तक खाली रही, ये सवाल पूछा जाना चाहिए, लेकिन अच्छा है कि अब दोनों भर दी गई। और सुधा मूर्ति को आपको ध्यान में होगा कि अगर हम अलग अलग तरीके से देखते हैं तो एक ऐसी महिला जिसने अपने पति को उस समय में समर्थन किया जब शायद बहुत मुश्किल था नारायण मूर्ति इंजीनियर थे, वो चाहते किसी भी कंपनी में, अच्छी से अच्छी कंपनी में नौकरी करते रहते, लेकिन नहीं, उन्होंने तय किया अपने कुछ दोस्तों के साथ। और जो कहानी बार बार वो बताते भी हैं कि पत्नी से उनको पैसे लेने पड़े, वो महिला अपने गहने गिरवी रख के उनको पैसे देती है। और अभी हाल के दिनों में क्यों चर्चा में रही थी, सुधा मूर्ति परिवार की वकालत करती हैं, सुधा मूर्ति फैमिली वैल्यूज के बारे में बात करती हैं। सुधा मूर्ति कहती हैं कि पति प्रेम करता है, मतलब ये नहीं कि सिर्फ वो आके अच्छे अच्छे गिफ्ट दे, महंगे महंगे गिफ्ट दे, तुमको घुमाने ले जाए, मॉल ले जाए, यही नहीं है। वो कहती हैं पति अगर सफल हो रहा है और उसकी सफलता में तुम्हारी हिस्सेदारी है, वो भी एक प्रेम का दूसरा स्वरूप है। सुधा मूर्ति अभी इसलिए भी चर्चा में आई थी कि उन्होंने कहा कि मैं तो शुद्ध शाकाहारी हूं, तो अपना टिफिन लेके चलती हूं। बड़ी आलोचना भी हुई थी, बहुत कुछ हुआ था। सुधा मूर्ति एक विशाल व्यक्तित्व है जो इस देश की नारी शक्ति का प्रमाण है। आज महाशिवरात्रि के दिन, आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन, हालांकि मैं बार बार कहता हूं कि जिस देश में ओम नमः पार्वती पतये हर हर महादेव के नारे से शुरू होता है, पार्वती पहले होती हूं, तो वहां पर उस देश में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जैसी चीजें कुछ नहीं है, लेकिन बहुत बड़ा संदेश जाता है, एक शानदार निर्णय है। और जो भी ऐसी महिलाएं हैं जो खुद तैयार हो रही हैं, उनको आज अच्छा लग रहा होगा कि सुधा मूर्ति को भारत की सरकार ने, राष्ट्रपति महोदय ने राज्यसभा सदस्य बना दिया।
और ये कोशिश समीर जी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी रहती है कि ऐसी महिलाएं जो अपने अपने क्षेत्र में कुछ काम कर रही हैं, कुछ नाम कमा रही हैं, विपरीत परिस्थितियों से निकलकर अपने लिए, अपने परिवार के लिए कुछ कर रही हैं, कम से कम उनके नाम से पूरे देश को अवगत कराया जाए। उनके मन की बात कार्यक्रम में आप देख लीजिए, ऐसी महिलाओं का वो जिक्र करते हैं। समय समय पर ऐसी महिलाओं के नाम उनकी तरफ से भी लिए जाते हैं, पूरी पार्टी की तरफ से लिए जाते हैं और पूरा देश उन नामों को जानता भी है।
निश्चित रूप से आप देखिए, आप प्रधानमंत्री मोदी ने जब राष्ट्रपति के चयन का ढूंढ रहे थे तो उन्होंने एक आदिवासी महिला को देश का राष्ट्रपति बनाया। यह भी एक बताता है कि वो किस तरीके से निर्णय लेते हैं प्रधानमंत्री मोदी। और आप देखिए, जब उन्होंने जब महिलाओं के लिए 33 परसेंट आरक्षण का बिल लेकर आए, नारी वंदन अधिनियम बिल लेकर आए कि दो हज़ार उनतीस से लागू होगा और राजनीति में महिलाओं को 33 परसेंट आरक्षण मिलेगा। यह बताता है कि प्रधानमंत्री मोदी चाहते हैं कि देश की महिलाएं राजनीति में भूमिका निभाए और अगर उन्हें स्पेस नहीं मिल पा रहा है तो एक कानून बनाया जाए कि 33 परसेंट महिलाओं के लिए सिर्फ आरक्षित होगी और वह उस कानून बनाने के अंदर महिलाएं भूमिका निभाए। तो प्रधानमंत्री मोदी का हमेशा ये रहा है कि महिला को जिस क्षेत्र में भी हो उसको आगे बढ़ाने में जितनी सहूलियत हो सकती है वह दिया जाए। और प्रधानमंत्री जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे उस समय स्कूल एजुकेशन के लिए महिलाओं को सरकार से जो सहायता हो सकती थी वह देने की उन्होंने शुरुआत की थी। गरीब सरकारी स्कूलों के अंदर शिक्षा मुफ्त करने के लिए, उनके लिए कॉपी किताबों के लिए और शाम को उनको ट्यूशन पढ़ाने के लिए अगर कोई बच्चा नहीं पढ़ पाता है तो किस तरीके से वहाँ पर व्यवस्था की जाए, यह प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात में शुरुआत कर दी थी। तो मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी इस मामले में बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं और एक बहुत बेहतर निर्णय लिया है सुधा मूर्ति को राज्यसभा भेजकर, मुझे लगता है एक बहुत अच्छा निर्णय है।
और इन्हें सिर्फ वोटों से काउंट किया जाए, महिला वोटर्स की संख्या को देखा जाए जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जुड़ती है, बीजेपी सरकार के साथ जुड़ती है, तो ये कहना भी राहुल जी गलत नहीं होगा कि सबसे ज्यादा फर्क जिस मुद्दे को विपक्ष उठाने की कोशिश करता है, हालांकि वो मुद्दा बना या नहीं बना ये तो आने वाले चुनावों में पता चलेगा, महंगाई का मुद्दा जिसका असर सबसे ज्यादा घर की महिलाओं पर पड़ता है, वही महिलाएं निकलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए वोट करती हैं।
देखिए, महंगाई का मुद्दा वैसे भी नहीं बन सकता है। बीजेपी का जो सबसे बड़ा, अगर मैं उस इकोनॉमी में अगर देखूं तो जिस पे आरोप लग सकता है जिस मामले पे, वो है महंगाई। और महंगाई पे जो पकड़ जो है बीजेपी सरकार ने और नरेंद्र मोदी सरकार ने बना के रखी है, इस वक्त अगर आप महंगाई की दर देखेंगे सबसे कम आपको दिखाई देती है। तो ऐसे में आप विपक्ष कुछ भी इसमें बोलता रहे कि महंगाई बहुत ज़्यादा है या महंगाई बढ़ रही है, पर जो फिगर्स हैं, जो आंकड़े हैं, वो ऐसा नहीं बताते हैं। आंकड़े साफ करते हैं कि महंगाई जो है वो अगर पिछले सालों से या आप जो है यूपीए शासन से अगर कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे तो महंगाई बहुत ही कम आपको उसके आंकड़े दिखाई देंगे। तो ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात का ध्यान रखा है कि किस तरह से महंगाई जो है उसे कंट्रोल में रखा जाए और साफ तौर से जो महिलाओं के लिए उन्होंने स्कीम्स चलाई हैं, जिस तरह की स्कीम्स उन्होंने महिलाओं के लिए लेके आए हैं, चाहे वो फ्री राशन की स्कीम्स हों या फिर घरों की, अपना घर बनाने की स्कीम हो या फिर बाकी सब चीज़ें महिलाओं के लिए, जो गैस की भी स्कीम है, उज्ज्वला योजना है, बाकी योजनाएं हैं, उससे भी ये साफ दिखाई देता है कि सरकार या जो भी इस वक्त सत्तारूढ़ पार्टी है उसके मन में महिलाओं के लिए कितना सम्मान या उनकी जो दिक्कतें हैं उसके उसको लेकर कितना ज़्यादा कंसर्न है।
जी।